कि असलाम वालेकुम जी फंडामेंटल ओफिक्स सेलिडे रेजनिक वालकर का टैन्थ एडिशन है चैप्टर थर्टीन ग्रेविटेशन का है वो कहते है यूनिफॉर्म सॉलिट स्फियर है जिसका रेडियस आर है ग्रेविटेशनल एक्सेरेशन एजी है सर्फिस पे वो कहते ह जाएं इनसाइड या आउटसाइड जब ग्रेविटेशनल एक्सेरेशन एडिवाई थरी रहे तो इवन कंडिशन है कि हमारा एक्सेरेशन सर्फिस वाले एक्सेरेशन का तीन गुनार काम हो जाए तो पहले अगर हम इंसाइड वारी सिच्वेशन देख लें तो इंसाइड बराबर आजेगा थ्री जी एम ओवर आर्ट स्केर के तो यह हमें पता चल गया अगर हम आउटस ऑन दा सर्फिस की बात करें आउटसाइड दा स्फियर की बात करें तो अब हम कहेंगे ग्रैविटी जो एम एंड क्लोस करेगा स्फियर को बाई रेडियस आर तो वह इस तू है वह भी पता लाएं दोनों वैल्यूस लेकिस में डाल देते हैं चीजे सिंपल आउट हो जेंगी तो आपके बाद चोटा और ब्राबर आजएगा आर बाई थ्री के तो इसका मतलब एट आर बाई थ्री इंसाइड अगर आउटसाइड की बात करें तो आउटसाइड क्या होगा जी मैस ओफ दार्थ जो हम कंसिडर करेंगे वो तो चेंज ही नहीं होगा तो ग्रेविटेशनल एक्सलेशन डिपेंड करेगा डिस्टन्स फ्रॉम दी सेंटर फॉर्थ पे तो हम कहेंगे चोटा हैं बड़े हमके बराबर हो जाएगा यह वैल्यू कट जेंगी तो तो आर स्केर तो आर बराबर आजएगा स्केर रूट 3 वाई आर तो इसका मतलब आउट साइड इतनी दूरी के ओपर एक्सलेशन वान थर्ड रह जएगा और इन साइड इतनी डेफ्थ में जाके एक्सलेशन एपाई 3 होजएगा तो यहां पर एक तरह से डिरेक्री प्रपोश के लिए हासे लाग रहा है यहां पर स्केर के लिया हा था रहा है तो यह जिना आप आरे पसलूशन है अगर आपको इसमें कर्दवा पूशनी हो डाउट हो तो नीचे कमेंट मापूश सकते हैं वडियो की लगई हो लाइक कीजिएगा दोस्तों के साथ शेर कीजिएगा चै चाहला नेक्स देखेंगे ओके अलाफेज